Welcome to Sarathi Tech दोस्तों। आज की क्लास शुरू करने से पहले एक बार हम जान लेते हैं कि हमने लास्ट क्लास में क्या किया था। लास्ट क्लास में हमने जाना था कलर्स के बारे में कि हम करैक्टर और बैकग्राउंड में कलर कैसे फिल करते हैं और कैसे फाइनल टच देते हैं। चलिए जानते हैं कि आज हम क्या करने वाले हैं। आज हम जानेंगे शेप, Drawing, ग्रुप और सिंबल ऑब्जेक्ट के बारे में। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि Shapes क्या होते हैं। देखिए शेप क्या होता है, अगर शेप की बात करें तो Drawing टूल, यहाँ जितने भी टूल हैं, इसमें जितने भी Drawing टूल हैं, जब भी हम इनसे कुछ भी ड्रॉ करते हैं ये हमेशा शेप में ही ड्रॉ होता है। और ये शेप कुछ इस तरह से दिखता है। होने का तो ये Drawing ऑब्जेक्ट में ड्रॉ हो जाता है, लेकिन दोनों में कुछ फ़र्क है। ये जो शेप है, देखिए पिक्सल पिक्सल सेलेक्ट करने पे कुछ ऐसा होगा, ये कुछ ऐसा होगा। तो इसको जो है हम शेप बोलते हैं। और शेप जो है हमें यहाँ पे सिलेक्ट करने पे भी पता लग जाएगा कि ये शेप है या कोई दूसरा ऑब्जेक्ट है। और शेप में क्या होता है, एक शेप में एक चीज़, जैसे कि मैंने एक शेप को दूसरे शेप से ओवरलैप कर दिया। सपोज़ मैं कलर चेंज करता हूँ, राइट, और कलर चेंज करने के बाद एक शेप से दूसरे शेप को मैंने ओवरलैप कर दिया, इसके ऊपर मैंने बना दिया। तो जब मैं इसको मूव करूँगा ऐसे, तो आप देखेंगे इस वाले एरिए पे जितना ये एरिया था, ये एरिया जो है कट गया है, ठीक है। अगर मैं इसको छोटा भी करूँगा तब भी सेम ऐसी ही प्रॉब्लम आएगी। या ये अगर मैं इसको छोटा बड़ा करूँ, खींचूँ, तो ये देखिए कुछ इस तरीके का। ये जो है एक शेप के ऊपर अगर हम कोई दूसरा शेप ड्रॉ करते हैं, ठीक है, तो वो है हमेशा कट जाता है। चाहे हम पेन टूल से करें, चाहे लाइन टूल से करें, चाहे हम ब्रश से करें, तो देखिए इस तरह से वो चीज़ें कट जाएंगी। तो हम इनको बोलते हैं शेप। चलिए आगे चलते हैं। अब जानते हैं कि Drawing ऑब्जेक्ट क्या होता है। देखिए Drawing ऑब्जेक्ट क्या होता है, हम जब भी कोई भी चीज़ ड्रॉ करते हैं Drawing के अंदर, तो यहाँ एक नीचे ऑप्शन होता है Drawing ऑब्जेक्ट का, ठीक है। अगर हमें Drawing ऑब्जेक्ट जो है क्रिएट करना है तो टूल बार में और ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी में इसका ऑप्शन होता है, मैं इसको ऑन कर दूंगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन है, यहाँ से मैं ऑन या ऑफ़ कर सकता हूँ। अगर मैं ऑफ़ कर देता हूँ तो ये चीज़ जो है शेप में ड्रॉ करेगा। देखिए मैं सिलेक्ट करता हूँ, ये शेप है अभी, राइट। और अगर मैं अब इसको ऑन करके ड्रॉ करूँगा तो ये जो है हमारा Drawing ऑब्जेक्ट में क्रिएट कर देगा। देखिए ये Drawing ऑब्जेक्ट है, दोनों में फ़र्क देख लीजिए क्या है। ये शेप कुछ इस तरह से है, ठीक है, ये देखिए, और ये जो है कुछ इस तरह से है। मैं इसको रोटेट भी कर देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये कुछ इस तरीके से बॉक्स में आएगा और ये जो है कुछ इस तरह से आएगा, राइट। ये देखिए सिलेक्ट करने पे देख रहे हैं। तो फाइनली इन दोनों में अगर बात करें एडिट की तो हम सेम कर सकते हैं। जैसे मैं इसको एडिट कर रहा हूँ बाहर से, ये देखिए यहाँ से शेप से कलर एडिट कर सकता हूँ, मॉडिफाई कर सकता हूँ, ठीक है। वैसे ही मैं इसको भी कर सकता हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। शेप अगर इसकी एडिट करना चाहूँ तो मैं शेप एडिट कर सकता हूँ, कलर भी चेंज कर सकता हूँ, ग्रेडियंट या इसका आउटलाइन भी सेम जैसे यहाँ से करते थे वैसे हम यहाँ से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी दोनों में थोड़ा बहुत फ़र्क है जो मैं अभी आपको बताता हूँ। अगर हम बात करें कि एक शेप को Drawing ऑब्जेक्ट में कैसे कन्वर्ट करें, तो देखिए ये एक शेप है, राइट। मैं इसको Drawing ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकता हूँ। यहाँ से अगर मैं इसको क्लिक कर दूंगा क्रिएट ऑब्जेक्ट में, तो ये देखिए क्रिएट हो जाएगा। अब ये Drawing ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो गया है। और सेम ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो ये ब्रेक हो जाएगा। देखिए Drawing ऑब्जेक्ट तो हम क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन अगर हमें इसको ब्रेक करना है तो हमें कंट्रोल बी यूज़ करना पड़ेगा, या तो हम यहाँ से ब्रेक का पार्ट भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कंट्रोल बी सिर्फ हमारा Drawing ऑब्जेक्ट पे ही काम नहीं करता, ये मोस्टली सभी ऑब्जेक्ट पे काम कर सकता है, चाहे वो सिंबल में बटन हो, ग्राफिक हो, मूवी क्लिप हो, इवन इमेज हो, टेक्स्ट हो, इस तरीके के जो भी चीज़ें हैं अगर स्टेज पे हैं और मैं इसको कंट्रोल बी करता हूँ तो वो ब्रेक हो जाएगा। तो चलिए हम क्या करते हैं, मॉडिफाई में चलते हैं और मॉडिफाई में जाके कंबाइन में भी यूनियन मैं क्लिक करूँगा तो देखिए ये एक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। ये एक Drawing ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो गया है। अगर ब्रेक करना है तो मैं इसको ब्रेक कर सकता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं अब बताता हूँ कि देखिए ये उससे थोड़ा सा अलग कैसे है। मैंने यहाँ पे एक Drawing ऑब्जेक्ट बनाया और इसके बाद मैं फिर से एक Drawing ऑब्जेक्ट बनाता हूँ और अब जो है इसको इसके ऊपर ड्रॉ करता हूँ। सर्कल ले लेता हूँ या ओवल ले लेता हूँ मैं। देखिए इसके बाद इसको ये देखिए, तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसको अगर मूव करता हूँ या मैं इसको छोटा बड़ा करता हूँ तो आप नोट करेंगे कि जो पीछे शेप में प्रॉब्लम आ रही थी वो इसमें नहीं आ रही है। शेप में क्या हो रहा था कि अगर मैं इसके ऊपर दूसरे ऑब्जेक्ट को ओवरलैप कर रहा था तो वो हटाने पे या एडिट करने पे वहाँ से उतने हिस्से को कट कर देता था। लेकिन Drawing ऑब्जेक्ट में ऐसा नहीं होता। अगर हम Drawing ऑब्जेक्ट में बनाएंगे तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो हम शेप में बना सकते हैं और उसके बाद उसको Drawing ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा भी है कि अगर मैंने जैसे ये लाइन उठाई, ठीक है, अभी मैंने Drawing ऑब्जेक्ट ऑन कर रखा है और मैंने यहाँ से ये तीनों को इसके कर दिया और मैं अब कलर फिल करूँगा तो ये कलर इसमें फिल नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि अब ये एक ऑब्जेक्ट नहीं है, ये तीन ऑब्जेक्ट है। देखिए एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया, इसलिए ये कलर फिल नहीं हो रहा। तो हम जब भी कोई भी शेप बनाते हैं तो उसके बाद भी हम उसको Drawing ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, या तो हम Drawing ऑब्जेक्ट मोड को पहले से ही ऑन करके रखते हैं जिससे हम जो भी ड्रॉ करें तो वो Drawing ऑब्जेक्ट में ड्रॉ हो। चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं कि ग्रुप क्या होता है। देखिए शेप और Drawing ऑब्जेक्ट के बाद में हम जानते हैं ग्रुप क्या है। देखिए मैंने कोई शेप बनाया या मैं कोई Drawing ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, देखिए मैंने शेप बनाता हूँ या मैं कोई Drawing ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, ड्रॉ करता हूँ, जो भी है। अगर मैं इसको ग्रुप करना चाहूँ तो मैं ग्रुप कर सकता हूँ। देखिए मैं ग्रुप करने के लिए क्या है, शॉर्टकट कंट्रोल जी यूज़ करता हूँ और मैं इसको ग्रुप कर सकता हूँ, राइट। मैं कंट्रोल जी करूँगा तो ये ग्रुप हो जाएगा। साथ में अगर ये जो Drawing ऑब्जेक्ट है मैं इसको भी ग्रुप करना चाहूँ तो मैं देखिए मॉडिफाई में भी जाके इसको ग्रुप कर सकता हूँ। ये ग्रुप हो गया, ठीक है। देखिए ग्रुप पे मैं जब सिलेक्ट करता हूँ उस ग्रुप को तो ये ऑब्जेक्ट बताएगा कि क्या है, ये एक ग्रुप है, ठीक है। ये देखिए बता रहा है ये ग्रुप है और इस ग्रुप को मैं ब्रेक भी कर सकता हूँ यहाँ से। तो दोस्तों अगर ग्रुप की बात करें कि ये किस काम आता है, ठीक है, इसकी जगह हम Drawing ऑब्जेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, तो इसकी क्या ज़रूरत है? हाँ दोस्तों बिल्कुल हम उसके लिए Drawing ऑब्जेक्ट भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन Drawing ऑब्जेक्ट जो है अलग अलग ऑब्जेक्ट को ग्रुप नहीं कर सकता, उसके लिए हमें सिर्फ ग्रुप की ही ज़रूरत पड़ेगी। जैसे मैं बताता हूँ, मैं यहाँ पे तीन ऑब्जेक्ट बना देता हूँ, ठीक है। वो ऑब्जेक्ट शेप भी हो सकते हैं या Drawing ऑब्जेक्ट भी हो सकते हैं। ये मैंने बना दिए, ठीक है। आप देख रहे हैं ये शेप है और ये आपका ग्रुप है, ये भी ग्रुप है। और मैं एक और बना देता हूँ, इसको कर देता हूँ Drawing ऑब्जेक्ट। ये मैंने बना दिया यहाँ पे। अब देखिए इसके बाद दोस्तों मैं इन सबको फिर से सिलेक्ट कर सकता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे करता हूँ कंट्रोल जी, यानी कि मैं फिर से इनको ग्रुप करता हूँ। तो ये देखिए ग्रुप जो है इन सबको एक में कर देगा, यानी कि ये एक तरह से कंटेनर है कि मैं क्या करता हूँ कि मैं सब चीज़ों को अलग-अलग जो भी मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट किए हैं, बनाए हैं, मैं चाहे वो टेक्स्ट हो, इमेज हो या वो हमारा सिंबल हो, ग्राफी हो, कुछ भी हो, हम उन सबको एक ग्रुप में मतलब एक जगह उठा के रख सकते हैं। ये कंटेनर जैसा काम करता है। जैसे मान के चलते हैं कि एक हमारे पास बॉक्स है और हमारे पास एक अलग-अलग बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं, लाइक फ़ोन है, कप है, प्लेट है, बहुत सारी चीज़ें हैं, राइट। एक बॉक्स जैसा समझ के चलिए कि हम उन सब चीज़ों को उसमें डाल देंगे और जब हमें उसको कहीं उठा के लेके जाना होगा या कहीं रखना होगा तो वो बहुत ईजी हो जाएगा। इसी तरह से ये भी बहुत ईजी हो जाएगा। अगर मैं इसको कहीं भी मूव करूँ तो ठीक है, मैं सबको एक साथ मूव कर सकता हूँ और छोटा बड़ा भी कर सकता हूँ सबको एक साथ। ये देखिए, देख रहे हैं आप। अब मैं इसके अगर अंदर जाता हूँ ग्रुप के अंदर तो ये जो ऑब्जेक्ट हैं ये सेम वही है। देखिए ये ऑब्जेक्ट अलग-अलग मिल जाएंगे आपको। लेकिन अगर मैं ये बता रहा था आपको कि जैसे कि मैंने Drawing ऑब्जेक्ट में अलग-अलग ऑब्जेक्ट जो है क्रिएट कर दिए और मैं इन सबको अब ठीक है फिर से इनको मैं ऑब्जेक्ट Drawing ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करूं तो ये देखिए ये Drawing ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, आप सोच रहे होंगे कि ये भी सेम वैसे ही है, लेकिन मैं बता दूं इसके अंदर गए तो देखिए हमें अलग-अलग ये ऑब्जेक्ट, ये हमारा जो है ग्रुप ऑब्जेक्ट, ये हमारा शेप और ये हमारा Drawing ऑब्जेक्ट। लेकिन इसकी बात करें, अगर मैं इसके अंदर चलूँ, ठीक है, मैं इसके अंदर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ ये सारे के सारे जो मैंने बनाए थे ये सब शेप में कन्वर्ट हो गए, राइट। और सेम वही चीज़ है, अगर मैं इसको इसके साथ में रखूँगा और बाद में यहाँ से मूव करूँगा ओवरलैप से ये जो है कट जाएगा।
लेकिन यहाँ पे जो मैंने बनाया था, यहाँ पे अगर मैं ऐसा करता हूँ तो ऐसा देखने को हमें नहीं मिलेगा, क्योंकि ये ग्रुप है। ये सेम जिस तरह से हम ये कर रहे थे Drawing ऑब्जेक्ट एक दूसरे के ऊपर रख रहे थे, ओवरलैप नहीं कर रहा था, वैसे ही ग्रुप भी ओवरलैप नहीं करता। चलिए दोस्तों, अब हमने ये तो जान तो लिया कि ग्रुप कैसे काम करता है और बनाते कैसे हैं, और हम जानते हैं अब कि इसको अनग्रुप कैसे करते हैं। देखिए वैसे तो क्या है, मैं कंट्रोल बी प्रेस करूँगा तो ये ब्रेक हो जाएगा, काम वो भी ऐसे ही करता है, लेकिन अनग्रुप करने के लिए मुझे कंट्रोल शिफ्ट जी करना होगा। देखिए मैं अगर कंट्रोल शिफ्ट जी करता हूँ तो ये अनग्रुप करेगा, ये इसने अनग्रुप कर दिया। इसको भी मैं कंट्रोल शिफ्ट जी करूँगा तो अनग्रुप हो जाएगा, और कंट्रोल बी करूँगा तब भी हो जाएगा। लेकिन जो ये वाला कमांड है ना अनग्रुप का, राइट, जो हमें यहाँ मॉडिफाई में अनग्रुप यहाँ पे भी मिल जाएगा, ये सिर्फ सिर्फ ग्रुप पे ही काम करता है, राइट, ये सिर्फ ग्रुप पे ही काम करता है। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और जानते हैं सिंबल के बारे में। फाइनली अभी मैं सिंबल के बारे में इतनी डिटेल में नहीं जाऊंगा, क्योंकि जब हम आगे क्लासेस करेंगे, जब मुझे लगेगा कि अब सिंबल के बारे में बात करना सही है तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी थोड़ा सा हम इसके बारे में जान लेते हैं सिंबल के बारे में। देखिए सिंबल क्या होता है। सिंबल एक्चुअली में क्या होता है कि ये भी एक तरह का कंटेनर भी बोल सकते हैं हम, कि ये भी एक तरीके का बहुत बड़े लेवल पे कंटेनर है। कंटेनर के साथ साथ मैं आपको बता दूं, एनिमेशन करने के लिए हमें सिंबल में कन्वर्ट करना ज़रूरी होता है। तो जब मैं इसको क्लासिक ट्वीन दूंगा या मोशन ट्वीन दूंगा तो बिना सिंबल में कन्वर्ट करे मैं नहीं दे सकता, राइट, तो वो मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ ये है कि इसका यूज़ हम ग्राफिक में भी कर सकते हैं। चलो तो एक बार इसको थोड़ा समझ लेते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे कुछ ड्रॉ करता हूँ, और ये अभी जो है मैंने किया Drawing ऑब्जेक्ट में, क्योंकि वो Drawing ऑब्जेक्ट में ये इसलिए बना रहा है कि मैंने ये मोड जो है ऑन कर रखा है। मैं ऑफ कर दूंगा, ये शेप में बना देगा। ये देखिए शेप में बना रहा है। और मैं अगर किसी को भी सिलेक्ट करके इसको, इसको या इसको, अगर मैं इस पर डबल क्लिक करके इन दोनों को सिलेक्ट कर रहा हूँ या यहाँ से ऐसे सिलेक्ट करता हूँ तो ठीक है। मुझे क्रिएट करने के लिए मैं राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे दिखाता है कन्वर्ट टू सिंबल, मैं इस पर क्लिक कर दूँगा तो ये बता रहा है यहाँ पे कि सिंबल सिक्स, मैं इसको नेम देना चाहूँ तो मैं दे सकता हूँ, मैं यहाँ दे सकता हूँ जैसे कुछ भी, कोई भी नेम दे सकता हूँ, तो मैं अभी देता हूँ रेड। और यहाँ पे दिखा रहा है कि सिंबल जो है तीन तरीके के होते हैं, एक मूवी क्लिप, बटन और ग्राफिक। तो आने वाले टाइम पे मैं आपको उन तीनों के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ कि मूवी क्लिप, बटन और ग्राफिक कैसे और क्या काम करता है। अभी के लिए हम उसको ओके कर देते हैं और यहाँ पे अगर अब हम क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि ये जो है मूवी क्लिप के अंदर है। और ये वाला जो ऑब्जेक्ट है, अगर ये अभी Drawing ऑब्जेक्ट है, मैं इसको भी मॉडिफाई में जाके कन्वर्ट टू सिंबल में ओके करूँगा तो यहाँ पे भी मैं नेम दे के मूवी क्लिप में कन्वर्ट कर सकता हूँ। ये देखिए, ऐसे ही मैं कोई भी शेप, राइट, इस तरीके के कोई भी शेप है, कुछ भी है, अगर मुझे कन्वर्ट करना है तो मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ। मैंने इसको ग्रुप कर दिया और ग्रुप करने के बाद इन सब को फिर से एक बार, यानी कि अगेन मैं एफ एट शॉर्टकट की है, मैं क्लिक करता हूँ तो मैं इसको मूवी क्लिप बना दूंगा। देखिए अभी क्या है, ये मूवी क्लिप है पूरा एक, इसके अंदर चलते हैं, इसमें मूवी क्लिप के अंदर है, मूवी क्लिप का नाम था सिंबल सेवन, ठीक है। इसके अंदर एक मूवी क्लिप है जिसका नाम सिंबल सिक्स है, इसके अंदर एक मूवी क्लिप है जिसका नाम मैंने रखा था रेड, और यहाँ पे ये हमारा ग्रुप है। तो यानी कि एक ही सिंबल के अंदर ये तीन ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है। दो हमारे मूवी क्लिप हो गए और एक हमारा ग्रुप हो गया। मैं ग्रुप के अंदर जाऊँगा तो ये देखिए शेप है। मैंने जैसा बताया था कि मोस्टली सभी चीज़ जो है वो शेप में ही होती है, बाहर से नहीं तो अंदर से, अंदर वो शेप ही होगा, चाहे वो Drawing ऑब्जेक्ट ही क्यों ना हो, अंदर जाएंगे तो शेप में ही होगा। इसी तरह से हम बाहर आते हैं और ये देखते हैं, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए अब ये Drawing ऑब्जेक्ट है, और अंदर जाता हूँ तो देखेंगे ये एक शेप है। देखिए अब Drawing ऑब्जेक्ट के बाहर जाएंगे तो ये जो है ग्रुप और इसके बाद ये जो है मूवी क्लिप, सेम ऐसे ही है जिसका मैंने नाम रखा है रेड। इस समय मैं, ठीक है, रेड के अंदर हूँ और मैं बाहर जाता हूँ, इस पर क्लिक करूँगा तो इस पर चला जाऊँगा, और बाहर क्लिक करूँगा, बाहर सबसे बाहर क्लिक करूँगा तो मैं इस पर आ जाऊँगा। ये पूरा एक है। देखिए इसने एज ए कंटेनर इसको संभाल के रखा हुआ है इन सबको, और मैं इन सब के अंदर जाके लेयर ले सकता हूँ, जितनी मर्जी लेयर लेना चाहूँ ले सकता हूँ, जितनी मर्जी एक इसके अंदर भी जाके लेयर ले सकता हूँ। मैं इसके अंदर भी एनिमेशन कर सकता हूँ और इसके अंदर भी एनिमेशन कर सकता हूँ और इसके बाहर भी एनिमेशन कर सकता हूँ। तो फिलहाल जब हम एनिमेशन करेंगे तो उसको समझेंगे। तो ये चीज़ जो है ना वो ग्रुप में पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये ग्रुप से अलग भी है। और अगर हम बात करें कि इस सिंबल को हमें ब्रेक करना है तो कैसे करेंगे, हम इसको कंट्रोल बी करेंगे। मैं कंट्रोल बी करता हूँ, देखिए ये ब्रेक हो गया है, फाइनली ये ग्रुप हो गया है, ये मूवी क्लिप और ये मूवी क्लिप। इसको ब्रेक करूँगा तो ये एक बार ब्रेक हो गया। देखिए अब Drawing ऑब्जेक्ट, फिर से मैं इसको तोड़ता हूँ तो ये फाइनली लास्ट में शेप में आ जाएगा। इसके नीचे या इसके बाद कुछ नहीं होता, मैं कितनी बार भी कर दूँ, ये इसका लास्ट चीज़ है शेप। सेम इसको भी मैं ब्रेक कर देता हूँ शेप, और इसको भी कर देता हूँ ब्रेक। ऐसे ही अगर मेरे को न्यू सिंबल बनाना है तो मैं इंसर्ट में जाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं न्यू सिंबल बनाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ न्यू सिंबल का मतलब ये नहीं कि इसको कन्वर्ट कर देगा, न्यू सिंबल का मतलब एक ये ब्लैंक सिंबल ले लेगा एट। ये देखिए अभी यहाँ पे एट नहीं है, इसने इसको नहीं बनाया, एक नया ब्लैंक सिंबल ले लिया जो यहाँ पे नहीं रहेगा स्टेज पे, वो लाइब्रेरी में चला जाता है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि what is the difference between shape, drawing object, group and symbol. देखिए जो चार चीज़ों के बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूँ, शेप, Drawing ऑब्जेक्ट, ग्रुप और सिंबल, इसमें फ़र्क क्या है थोड़ा इस पर एक बार समझ लेते हैं, इसको जान लेते हैं। देखिए जो शेप है, वैसे तो सभी चीज़ शेप में ही होती है, उसका जो फाइनल जो स्टेज अगर अंदर अंदर चलते जाएंगे, अगर जो आखिरी में आएगा वो रिजल्ट शेप में ही होता है मोस्टली चीज़ों में, आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो अगर शेप की बात करें, देखिए शेप को हम एडिट कर सकते हैं, राइट, Drawing ऑब्जेक्ट को भी हम एडिट कर सकते हैं, लेकिन अगर मैं ग्रुप की बात करूँ तो मैं ग्रुप को एडिट नहीं कर सकता हूँ। मुझे एडिट करने के लिए ग्रुप के अंदर जाना पड़ेगा और ग्रुप के अंदर वो Drawing ऑब्जेक्ट भी हो सकता है या शेप भी हो सकता है, तो हम उसको एडिट कर सकते हैं। सेम ऐसे ही सिंबल को भी हम एडिट करने के लिए शेप एडिट करने की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, उसकी शेप एडिट करने की बात बता रहा हूँ मैं, उसकी Drawing को एडिट करने की बात बता रहा हूँ, तो वो हम सिंबल में भी नहीं कर सकते।
उसको करने के लिए भी हमें सिंबल के अंदर ही जाना पड़ेगा, हम बाहर से नहीं कर सकते। शेप की और अगर बात करूँ तो देखिए शेप के अंदर क्या है कि अरेंज की बात करूँ तो मैं शेप को नहीं कर सकता, ठीक है। मैं Drawing ऑब्जेक्ट को अरेंज कर सकता हूँ, ग्रुप को अरेंज कर सकता हूँ और सिंबल को भी अरेंज कर सकता हूँ। मैं इसको अभी आपको बताऊँगा कि कैसे करते हैं अरेंज। और अगर मैं बात करूँ कंटेनर की तो देखिए कंटेनर क्या है कि शेप एक कोई कंटेनर नहीं है, Drawing ऑब्जेक्ट भी कोई कंटेनर नहीं है, ग्रुप जो है एक कंटेनर का काम करता है और सिंबल भी एक कंटेनर काम करता है, यानी कि सब चीज़ों को एक, एक जगह रख सकते हैं हम उसके अंदर। चलिए आगे चलते हैं और मैं बताता हूँ जो शेप है, देखिए ये Drawing के लिए यूज़ होता है। Drawing ऑब्जेक्ट जो है ये ग्राफिक के लिए या Drawing के लिए हम बोल सकते हैं, ये भी यूज़ होता है। ग्रुप जो है ये ग्राफिक के लिए यूज़ होता है, सिंबल जो है एनिमेशन और ग्राफिक दोनों के लिए यूज़ होता है। और एक और है सिंबल, ठीक है, एनिमेशन ग्राफिक के साथ साथ में बटन का भी काम करता है। तीसरा सिंबल जो मैंने बताया था बटन होता है। जब हम इसके बारे में आगे सीखेंगे, जानेंगे, तो मैं आपको वहाँ एक्सप्लेन कर दूंगा कि एनिमेशन में सिंबल के अंदर ग्राफिक, बटन और मूवी क्लिप ये सब क्या है और ये कैसे काम करता है। तो अब आप समझ ही गए होंगे। और इसी के साथ में अगर मैं बात करूं सिंबल की, तो सिंबल का सबसे बड़ा बेनिफिट हमें मिलता है, सिंबल बनाने के बाद ये लाइब्रेरी के अंदर सेव हो जाता है। एक ग्रुप या Drawing ऑब्जेक्ट या शेप जो है वो स्टेज तक ही रहता है, उसको लाइब्रेरी में हम तब तक सेव नहीं कर पाएंगे जब तक हम उसको मूवी क्लिप, ग्राफिक या बटन के अंदर कन्वर्ट ना करें। और अब जानते हैं how to arrange object. देखिए अगर मैं शेप की बात बताऊं तो जैसे ये एक शेप है, राइट, और इसके साथ में एक और शेप है, मैंने दो शेप रख दी, इन दोनों को ओवरलैप कर दूँ। मैं राइट क्लिक करता हूँ और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ और अरेंज का जो ऑप्शन है मैं देखता हूँ तो ये सारे जो है ऑफ है, ठीक है, ये मैं नहीं कर सकता अरेंज। लेकिन अगर मैंने इसकी जगह Drawing ऑब्जेक्ट रख दिया, राइट, एक दो अलग अलग Drawing ऑब्जेक्ट, अलग अलग शेप, ठीक है, तीन, ये देखिए यहाँ से भी चार। तो देखिए एक तो क्या है, ये ओवरलैप करने के बाद भी ये एक दूसरे को कट नहीं कर रहा है क्योंकि ये अलग अलग ऑब्जेक्ट हैं, राइट। और मैं चाहता हूँ मैं किसी एक ऑब्जेक्ट को अरेंज करके मतलब इसको ऊपर लेके आना चाहता हूँ। तो देखिए मैं राइट क्लिक करूँगा, अरेंज पे जाऊँगा और मैं कर दूँगा ब्रिंग टू फ्रंट, तो ये वाला ऑब्जेक्ट जो है फ्रंट में आ जाएगा। देखा आपने, अब ये जो है सबसे पीछे है और मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा, अरेंज में जाऊँगा और फ्रंट में करूँगा तो ये सबसे ऊपर आ जाएगा। मैं इसका शॉर्टकट की की बात बताऊँ, कंट्रोल एरो से मैं इसको कमांड कर सकता हूँ। अगर मैं कंट्रोल एरो दबा रहा हूँ एक एक करके तो देखिए पीछे जा रहा है, और मैं ऊपर कर रहा हूँ तो ये ऊपर आ रहा है। देखिए ये सेम इसको भी कर सकता हूँ, इसको मैं सबसे ऊपर सबसे नीचे, ठीक है। अगर मैं इसको कंट्रोल शिफ्ट करके एरो दबाता हूँ तो ये सबसे आखिरी में चला जाएगा एंड में। इसी चीज़ को मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके भी बता रहा था आपको कि मैं राइट क्लिक करके भी कर सकता हूँ। सेंड टू बैक करूँगा सबसे पीछे चला जाएगा। एक एक करके करना होगा सेंड बैकवर्ड का तो कंट्रोल डाउन, ठीक है। एक एक करके हमें ऊपर आना हो किसी ऑब्जेक्ट से तो कंट्रोल अप। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब यह है कि सिर्फ हम इसको ग्रुप में कर सकते हैं, Drawing ऑब्जेक्ट में कर सकते हैं और सिंबल के साथ कर सकते हैं। इमेज में भी हम कर सकते हैं। शेप को छोड़ के बाकी हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अरेंज कर सकते हैं, अप डाउन ऊपर नीचे कर सकते हैं। अगर मैं इसी को यहाँ पे मैं मूवी क्लिप बना देता हूँ, देखिए मैंने इसको मूवी क्लिप बना दिया, इसको मैं ग्रुप कर देता हूँ कंट्रोल जी, तो सेम मैं कंट्रोल दबा के एरो इसको अरेंज कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं बात बताऊँ ये कब काम करेगा, ये उसी लेयर पे या उसी की पे, एक ही लेयर पे या एक ही की पे होगा तो ये काम करेगा। अगर मैं इसकी बात करूँ कि ये अलग-अलग लेयर पे है और मैं फिर इस तरीके से इस कमांड को यूज़ कर रहा हूँ तो मैं इसको अरेंज नहीं कर पाऊँगा। इसको अरेंज करने के लिए शर्त ये है कि एक ही लेयर पे होना चाहिए तभी ये अरेंज होगा। और इवन यहाँ तक मैं इसको ऐसा भी कर सकता हूँ कि अगर मुझे किसी ऑब्जेक्ट को लॉक करना है काम करते समय, जैसे मैं चाहूँ कि ये मुझे डिस्टर्ब ना करे, एक ही लेयर पे रखा है, तो मैं इसको अरेंज में जाके लॉक भी कर सकता हूँ। मैं इसको लॉक कर दूँगा तो अभी देखिए मैं कितनी भी कोशिश करूँ मैं सबको सेलेक्ट कर सकता हूँ या सबको एडिट कर सकता हूँ अंदर से या बाहर से, लेकिन इसको नहीं कर सकता। ना मैं इसको ब्रेक कर सकता हूँ, ना मैं इसको मूव कर सकता हूँ, ना मैं इसको एडिट कर सकता हूँ। ये लॉक हो चुका है। इसी तरह से अगर मैं इन दोनों को भी करना चाहूँ तो अरेंज में जाके इनको लॉक कर सकता हूँ। शॉर्टकट किसका कंट्रोल ऑल्ट एल है, ठीक है। ये लॉक हो गया। ये देखिए अब सिर्फ ये ही है। अगर मुझे दोबारा से इन लोगों को अनलॉक करना है तो कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट और एल प्रेस करूँगा तो सारे जो है अनलॉक हो जाएंगे। देखिए अनलॉक हो गए। फिर से मैं बता देता हूँ, अगर लॉक करना है मुझे तो अरेंज में जाऊँगा और मैं इसको लॉक कर दूँगा, ये लॉक हो गया। अगर मुझे अनलॉक करना है तो मैं इसको मॉडिफाई में जाऊँगा और मॉडिफाई में अरेंज से भी यहाँ पे भी मुझे ऑप्शन मिलेगा, अनलॉक ऑल कर दूँगा तो जितने भी लॉक हुए होंगे वो अनलॉक हो जाएंगे। इसके बाद मैं इसको मूव कर सकता हूँ या एडिट कर सकता हूँ। चलिए दोस्तों, एक सबसे ज़रूरी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि how to pick colour inside group या सिंबल। बहुत सारे लोग ये मुझसे पूछते हैं कि अगर मुझे ग्रुप या मूवी क्लिप में या सिंबल में अंदर से जाके मुझे कलर पिक करना पड़े तो मैं उसको कैसे कर सकता हूँ। तो मैं ये बता देता हूँ आपको, मैं मान के चलता हूँ ऐसी प्रॉब्लम आती है बहुत बार। ये एक जो है हमारा ऑब्जेक्ट है Drawing, मैं फिर से एक बना लेता हूँ, शेप बना लेता हूँ और इसका कलर जो है चेंज कर देता हूँ। मैं इसको डुप्लीकेट कर देता हूँ, छोटा करता हूँ, मैं इसको मूवी क्लिप बना देता हूँ, राइट। ये मैंने मूवी क्लिप बना दिया इसको, सिंबल यानी कि सेम। अगर ये है ये जो है मैं ग्रुप कर देता हूँ, ये ग्रुप हो गया। तो देखिए यहाँ पे चार ऑब्जेक्ट हैं मैंने बना दिए हैं। अब प्रॉब्लम क्या आती है कि सपोज़ कि मैं अब ये ऑब्जेक्ट है, ग्रुप है, मैं इसके अंदर गया हूँ, तो देखो मेरे को कलर पिक करना है, अब मुझे सेम ऐसा ही कलर चाहिए, इसमें भी फिल करना है, तो मैं अंदर से कैसे करूँगा, ये प्रॉब्लम हो जाएगी। मैंने ये पिक किया और कलर फिल कर दिया, लेकिन जब मैं बाहर जा रहा हूँ तो मैं देख रहा हूँ कि इसका कलर और इसका कलर तो अलग हो गया है। सेम अगर मैं इसके अंदर हूँ, मुझे ऐसा जाना है और मुझे इसका कलर पिक करना है किसी का भी, तो मैं रेड को जो है प्रॉपर पिक नहीं कर पाऊँगा। देखिए वो कुछ इस तरह से दिक्कत करेगा। देखिए, देखा आपने, यहाँ से तो मैं बिल्कुल सही पिक कर पा रहा हूँ, लेकिन जब मैं अंदर जाके इसको पिक करता हूँ किसी भी कलर को, तो देखिए पिक करने के बाद ये इसने ये कलर पिक किया, जबकि इसका ये कलर ओरिजिनल नहीं है, इसका कलर जो है ओरिजिनल ये है। तो इसको हम कैसे रिजॉल्व करेंगे? देखिए ऐसे में क्या होता है, अगर ऐसे में कुछ करना है, हमें कलर अंदर जाके पिक करना है किसी का भी, मूवी क्लिप, सिंबल या ग्राफिक किसी के अंदर भी, तो देखिए जैसे अब यहाँ पे मेरे को इनका कलर पिक करना है तो नहीं कर पा रहा मैं, तो हमें जाना पड़ेगा व्यू के अंदर प्रीव्यू मोड में, और यहाँ पे जो ऑप्शन होगा एंटी अलाइज या एंटी अलाइज टेक्स्ट सिलेक्ट है, ये इसमें मैं आपको प्रीव्यू मोड का पहले भी बता चुका हूँ, तो अगर आपने नहीं देखा हो तो वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे मैं फुल कर दूँगा, अगर मैं ये फुल ऑन कर दूँगा तो अब आप देखेंगे कि मैं इस समय सिंबल के अंदर हूँ, लेकिन मैं कलर पिक कर रहा हूँ तो मैं सेम कलर पिक कर पा रहा हूँ जो कलर है। ये देखिए, अगर मैं बाहर आके दिखाऊँ तो देखिए ये अलग है, ये अलग है। अब मैं इसके अंदर चलता हूँ, ये देखिए मैं इसके अंदर गया, अब यहाँ पे भी देखिए मैं पिक कर सकता हूँ। तो कभी भी अगर ऐसी चीज़ हमें करनी हो तो हम यहाँ से व्यू में जाएंगे और प्रीव्यू मोड में फुल कर देंगे। अगर हमें नहीं चाहिए तो हम एंटी अलाइज वापस कर देंगे, तो सेम फिर इसके बाद वैसे ही होगा जैसा ये वैसे ही होगा जैसा कुछ देर पहले था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको शेयर, लाइक और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।